हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. Okay, क्या आप अपने फ़ोन में एक बार में सारे मैसेजेस को डिलीट करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि एक बार में सारे मैसेजेस डिलीट कैसे करते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। देखिए, ये प्रॉब्लम ज़्यादातर Oppo, Vivo, Realme, Redmi और OnePlus के फ़ोन में आती है, जिनमें Google Messages की ऐप होती है, जिसमें आप सिर्फ एक एक करके इस तरीके से सेलेक्ट करके मैसेजेस डिलीट कर सकते हैं। इसमें बहुत टाइम चला जाता है, तो आप मेरे एक एक स्टेप को फॉलो करिए, जिससे आप अपने सारे मैसेजेस डिलीट कर पाएंगे, वो भी वन क्लिक में। तो सबसे पहले आप यहाँ से बाहर निकल जाएं और आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर सर्च करें आई मैसेजेस। आई मैसेजेस आप सर्च कर लें इस तरीके से, तो आपको ये ऐप दिखेगी आई मैसेजेस की। देखिए यहाँ पर मैसेजेस लिखा है, लेकिन नीचे आप देखेंगे आई मैसेजेस की ऐप है। 1 मिलियन इसके डाउनलोड है और 4.4 की रेटिंग है। आप देख लें, यही ऐप आप डाउनलोड करें, ठीक है, इसके जैसी कोई दूसरी ऐप डाउनलोड ना करें। अब यहाँ पर इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब इसे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर टिक कर दें और गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर दें। यहाँ पर यस कर दें और सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करें और अलाउ करें। इसके बाद सबसे ऊपर आपको आई मैसेजेस की ऐप दिख रही है, इस पे सेलेक्ट कर लें और सेट एज डिफ़ॉल्ट इसे कर लें। जैसे ही आप सेट एज डिफ़ॉल्ट करेंगे तो यहाँ पर ऐड आते हैं, तो आपको बस अपना काम कंप्लीट करना है और इस एप्लीकेशन को आप डिलीट भी कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, किसी भी एक मैसेज पे लॉन्ग प्रेस करना है, देर तक दबाना है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए एक मैसेज सेलेक्ट हो गया है। यहाँ पर आपको ये इस तरीके का बॉक्स दिखाई देगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो सेलेक्ट ऑल हो जाएंगे, यानी सारे मैसेजेस आपके यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे। मेरे फ़ोन में अभी सिर्फ 14 मैसेजेस हैं, अगर आपके फ़ोन में और ज़्यादा भी मैसेज होंगे तो सब सेलेक्ट हो जाएंगे। और उसके बाद आप यहाँ पर डिलीट पे क्लिक करें और डिलीट पे यहाँ पर क्लिक कर दें तो सारे मैसेजेस एक बार में डिलीट हो जाएंगे। और काम होने के बाद आप इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।